हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Amroha classes में। प्यारे बच्चों, हिंदी में आज हम अपना न्यू चैप्टर शुरू करने के लिए जा रहे हैं जिसका नाम है वर्तनी। वर्तनी चैप्टर को हम एक ही क्लास में बहुत अच्छे से कंप्लीट करने वाले हैं। इससे पहले हम वर्णमाला, विराम चिन्ह, शब्द रचना, उपसर्ग प्रत्यय, देशज विदेशज शब्द, अरबी फारसी शब्द, इन सभी को बहुत अच्छे से कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएगी, वहाँ जाकर देख सकते हैं। ठीक है, तो आज हम जो चैप्टर करने वाले हैं वो करेंगे वर्तनी। ठीक है, तो हेडिंग डाल देंगे वर्तनी। ठीक है, तो जिस तरीके से मैं आपके नोट्स बनवा रहा हूँ, ठीक है, उसी तरीके से आपको नोट्स तैयार करने हैं। एक एक पॉइंट जो मैं आपको बताता हूँ उसको बहुत अच्छे से अपने नोट्स में लिखना है। विश्वास रखिए, आपको कोई भी एग्जाम हो जिसमें हिंदी पूछी जाती है, एक सिंगल क्वेश्चन भी आपके नोट से बाहर नहीं जाने दूंगा, ये मैं आपसे वादा करता हूँ। ठीक है, तो चैप्टर डाल देंगे वर्तनी। ज़्यादातर बच्चे जो तैयारी कर रहे हैं यूपी पुलिस की, यूपी पुलिस और ssc gd, ठीक है, ये बच्चे ध्यान देंगे क्योंकि ये टॉपिक दोनों में ही पूछा जाता है। ssc gd का सिलेबस अगर हिंदी का किसी बच्चे को नहीं पता है तो मैं बता दूं आपको, आपके में वोकैब ही पूछी जाती है, आपके में संज्ञा सर्वनाम ये नहीं पूछा जाता। ये वर्तनी आपके में भी चैप्टर है। तो मैं क्या करूंगा, अगर आप कहोगे जो बच्चे ssc gd की तैयारी करने वाले हैं तो हिंदी की ssc gd वाली प्लेलिस्ट बना दूंगा अलग से। ठीक है, तो ये जो है चैप्टर दोनों में ही पूछा जाता है। अगर आप देखेंगे प्रीवियस ईयर जितने पेपर आप देखेंगे ssc gd के, किसी भी शिफ्ट को आप उठा के देख लेना, कम से कम दो क्वेश्चन आपको वर्तनी से मिल जाएंगे, कम से कम दो क्वेश्चन, क्योंकि आपको पता है पच्चीस क्वेश्चन आते हैं, पच्चीस में दो क्वेश्चन आपको वर्तनी के मिल जाएंगे। अगर आप यूपी पुलिस का देखेंगे तो वहां भी एक से दो क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। ठीक है, मतलब आप समझ सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट चैप्टर ये है। ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर भी है और आसान भी है। पर बच्चे क्या करते हैं, बच्चे क्या करते हैं, बच्चे सोचते हैं यार वर्तनी तो हम कर ही लेंगे। ठीक है, वो सोचते हैं कि वर्तनी तो हम कर ही लेंगे और पाँच से दस क्वेश्चन की, पाँच से दस वर्तनी की प्रैक्टिस करके वो चले जाते हैं एग्जाम में। ठीक है, जब वो एग्जाम में जाते हैं तो वहाँ पर जब उन्हें वर्तनी का क्वेश्चन मिलता है तो इतना अच्छा क्वेश्चन मिल जाता है, उन्हें चारों ऑप्शन एक जैसे लगते हैं फिर, क्योंकि उन्होंने ज़्यादा प्रैक्टिस नहीं की होती, जो पाँच से दस की की थी उनमें से पूछा नहीं गया। ठीक है, और उसमें कोई ट्रिक तो लगा नहीं सकते वहाँ पर, वर्तनी में कोई ट्रिक काम नहीं करती, उसमें तो ट्रिक काम कर जाती है आपके, जैसे कारक हो गया अगर आपके रूल पता है, और जैसे समास हो गया इसमें आपके रूल पता है, वर्णमाला हो गया इसमें आपको पता है, तो आसानी से कर दोगे। ठीक है, बट इसमें आपके वर्तनी की जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस होगी तभी आप क्वेश्चन को लगा पाएंगे, तो इसलिए आपको हल्के में नहीं लेना। और अगर आपका एक दो क्वेश्चन कभी आप सोचें एक दो क्वेश्चन गलत हो जाए कोई बात नहीं है, तो एक दो क्वेश्चन की पता है कितनी वैल्यू होती है, उस बच्चे से पूछना जो आधे आधे नंबर से फाइनल सिलेक्शन से रुक जाता है, आधे से नंबर से, एक नंबर से, दो नंबर से फाइनल सिलेक्शन से रुकता है, उससे पूछना। तो इसलिए एक भर्ती अगर निकल जाती है, मान लो यूपी पुलिस की भर्ती अगर अब निकल गई ना, तो फिर चार साल के लिए जाती है, पता है ना। इसलिए हम रिस्क नहीं ले सकते, हमको पढ़ना ही पड़ेगा अच्छे तरीके से, ठीक है। हम ट्रिक के भरोसे नहीं रह सकते। जैसे आप यूट्यूब पे हज़ार वीडियो देखेंगे, कोई पाँच मिनट में ही बर्तनी ख़त्म कर देता, दस से पंद्रह बताया कि इनमें से ही आ जाएगी, अगर नहीं आई उनमें से तो क्या कर लोगे आप उसका बताओ। उसको तो व्यूज़ से मतलब है, उसको आपके भविष्य से मतलब नहीं है आपका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। तो इतना ध्यान रखा करो अपना, क्लियर है। तो अब चलते हैं, चैप्टर शुरू कर लेते हैं। एक एक पॉइंट आपका क्लियर करते हुए चलूंगा। चैप्टर हमने डाल दिया वर्तनी शुद्धि, ठीक है। सबसे पहले जो मैं आपको कराने वाला हूं वो कितनी वर्तनी कराने वाला हूं ये भी ध्यान देंगे। 800 वर्तनी मैं आपको कराने वाला हूं, ठीक है। कितनी वर्तनी? 800 वर्तनी। अब देख के डर तो जाना मत कि 800 वर्तनी कैसे करेंगे, सब कुछ बताऊंगा कैसे करना है, ठीक है। 800 वर्तनी मैं आपको कराने वाला हूं। विश्वास रखिए, आप किसी भी एग्जाम में जाना, अगर इनसे एक भी बाहर मिल जाए ना, तो जो आपके मन में आए वो कमेंट कर देना आप आके नीचे। और चैनल अगर सब्सक्राइब कर लियो तो अनसब्सक्राइब करके चले जाना और वीडियो को डिसलाइक कर देना, ठीक है। बट जितनी बताने वाला हूँ सभी आपके अच्छे से प्रैक्टिस होनी चाहिए। अब 800 वर्तनी कैसे प्रैक्टिस होगी तो ये सुन लीजिए। जो बच्चे यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, <clears throat> यूपी पुलिस, और जो बच्चे ssc gd की तैयारी कर रहे हैं वो सुनेंगे पहले तो, क्योंकि ssc gd वालों को पता है जो भर्ती अब आने वाली है 2022 में दिसंबर में, ये ऑनलाइन को बोल रहे हैं, मतलब तुम्हारे पास भी कम से कम लेके चल रहा हूँ अभी, वैसे तो टाइम ज़्यादा ही है, जितना टाइम लूँगा उससे ज़्यादा ही टाइम है आपके पास। फाइव मंथ इनको मान लेता हूँ मैं और फाइव ही मंथ इनको मान लेता हूँ, ठीक है। एक मंथ में कितने दिन? तीस दिन मान के चलते हैं, तो कितने दिन हो गए? एक सौ पचास दिन, ठीक है। कितने दिन आपके पास है? एक सौ पचास दिन, ठीक है। कितने दिन है? एक सौ पचास दिन। अब मुझे बताइए एक सौ पचास दिन आपके पास हैं, जिसका जल्दी एग्जाम है तो अपने हिसाब से लगा सकता है। अब कितनी बर्तनी है? आठ सौ बर्तनी है। अगर मैं रोज की पाँच भी प्रैक्टिस करता हूँ, रोज की पाँच प्रैक्टिस करता हूँ, तो कितने दिन में हो जाएंगे आठ सौ? सोलह पंजे अस्सी, एक सौ साठ दिन।
160 दिन मतलब लगभग पाँच महीने में कंप्लीट हो जाएंगी। मतलब पुलिस के, ssc gd के जो अदर एग्जाम है उनसे पहले पहले मैं कंप्लीट कर लूँगा या नहीं, और बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कर लूँगा या नहीं। आप कहेंगे सर बहुत आराम से कर लेंगे। तो बस आपको एक गलती नहीं करनी, कभी आप सोचो कि 800 एक ही दिन में मैं पढ़ दूं, तो ये गलती कभी नहीं करनी, ठीक है। जब आपका एग्जाम हो उसके अकॉर्डिंग लगाइए कितने दिन मेरे पास हैं, रोज की मुझे कितनी पढ़नी चाहिए। विश्वास रखिए पाँच आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, पाँच की प्रैक्टिस बहुत आसानी से कर सकते हैं। मान लो पाँच की प्रैक्टिस करनी है आपको, ठीक है, मान लो इतनी पाँच की प्रैक्टिस करनी है, तो आपको क्या करना है, ये पाँच एक पेपर पे लिखी आपने, ठीक है, पेपर पे लिखी, एक तो जब पढ़ ली, जब लिखी तो जब प्रैक्टिस हो गई, फिर आपने जेब में डाल लिया वो पेपर, फिर आप कहीं यार दोस्तों के साथ कहीं भी हो, खाना खा रहे हो तब पेपर निकाला, एक बार और देख लिया, फिर शाम के टाइम और देख लिया, फिर रात को सो रहे हो तो एक बार और देख लिया उनको, ठीक है। पाँच की पाँच एक दिन में बहुत अच्छे से कंप्लीट कर सकते हो। फिर इसी तरीके से आपको अगले दिन करना है, पाँच और लिखनी है, फिर उनकी प्रैक्टिस करनी है और पिछली वाली जो थी उनका रिवीजन करना है। इस तरीके से आप चलेंगे तो आपके बहुत अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगी। सबको एक साथ करने की कोशिश नहीं करनी है आपको। क्लियर है कैसे पढ़ना है आपको? सर बिल्कुल क्लियर है, ठीक है। तो अब आपको 800 की 800 ही याद नहीं करनी है। आप नोट्स बना रहे हो तो जो मैं इंपॉर्टेंट बताता हुआ चलूंगा वो तो आपके नोट्स में होनी ही चाहिए। अगर आप चाहते हो सभी हम हमें लिखनी है नोट्स में, नोट्स तैयार करने हैं सभी के, तो आप सभी को लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। वरना जितनी मैं आपको बता रहा हूँ वो तो आपके तैयार होनी ही चाहिए। और जिसको इनकी पीडीएफ चाहिए तो वो पीडीएफ में से अपने नोट्स तैयार कर सकते हैं। मैं टेलीग्राम पे पीडीएफ डाल दूंगा। अगर टेलीग्राम आपने ज्वाइन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहाँ पे जाइए और Telegram Join कर लीजिए। क्लियर है? तो अब शुरू करते हैं। सबसे पहले अंजलि, ठीक है, अंजलि जो लिखा जाता है, क्योंकि इधर जो है शुद्ध है और इधर अशुद्ध वर्तनी है, ठीक है। तो अंजलि जो लिखा जाता है, शुद्ध रूप क्या है अंजलि का, ये है, ठीक है। अंजलि कैसे लिखा जाएगा, इस तरीके से लिखा जाएगा, आपको पता होना चाहिए। वो क्वेश्चन किस तरीके से बनाएगा ये भी देख लीजिए। वो कहेगा निम्न में शुद्ध वर्तनी कौन सी है, और चार ऑप्शन देगा वो आपको। ऑप्शन ए में लिख देता हूं, इस तरीके से लिख देगा अंजलि, जय है ये, ठीक है, अंजलि। ऑप्शन बी लिख देगा वो आपको, चांद बिंदी लगा देगा इस पे, अंजलि। ऑप्शन सी आपको लिख देगा इस पे चांद बिंदी लगा देगा और छोटी ई की, और ऑप्शन डी लिख देगा वो अंजलि, ठीक है। तो जब आप प्रैक्टिस में नहीं होंगे तो आप इस क्वेश्चन को गलत कर देंगे, आपको सभी एक से लगते हैं वहां पर जाके, ठीक है। तो आपको प्रैक्टिस होगी तो आप कहोगे sir option number D correct answer हो जाएगा, option number D correct answer हो जाएगा, किसी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ये इंपॉर्टेंट है, ये आपके नोट्स में होनी चाहिए। क्लियर। अब दूसरा आपको याद करना चाहो कर सकते हो, पर नहीं दूसरी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। अब ये तीसरा अंगना ये आपके होना चाहिए नोट्स में, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये, इस तरीके से लिखा जाएगा, अंक की बिंदी ये लगेगी, ठीक है, ये वाली बिंदी लगेगी, ना कि चांद बिंदी, चांद बिंदी नहीं लगेगी अंगना में। क्लियर। आंगन में चांद बिंदी लगेगी, आंगन में क्या लगेगी, चांद बिंदी लगेगी, ठीक है। और फिर ये अहिल्य गलत लिखा हुआ है, ठीक है, इस तरीके से लिखा जाएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये तो, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये पांच हो गई, तो आपको पांच की प्रैक्टिस करनी है पहले दिन। कौन कौन सी, ये इंपॉर्टेंट है, ये भी आपके नोट्स में होनी चाहिए, ये भी होनी चाहिए और ये होनी चाहिए, ठीक है। अंत्याक्षरी ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी जो जो इंपॉर्टेंट है मैं आपको बताता हुआ चलूंगा, और ये आपके याद ही होनी चाहिए, प्रैक्टिस होनी चाहिए, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये गलत लिखा हुआ अंत्याक्षरी, ठीक है, ये सही है, इस तरीके से भी लिख सकते हैं, इस तरीके से भी, दोनों तरीके सही हैं, ऑप्शन में आपको कोई सा भी मिल सकता है। क्लियर, किसी बच्चे को कोई दिक्कत तो नहीं है, ठीक है। ये भी याद करना चाहो, इसको भी इंपॉर्टेंट है, लिख सकते हो, ठीक है। ये अंतरराष्ट्रीय, अंतरराष्ट्रीय बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी आपके नोट्स में होना चाहिए। अंतरराष्ट्रीय इस तरीके से लिखा जाएगा, ठीक है। आविष्कार, ये भी आपको पता होना चाहिए, ये क्या है, अशुद्ध लिखा हुआ है, ठीक है, ये क्या है, शुद्ध है, ठीक है, ये क्या है, शुद्ध है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। अनुसंधान, अनुसंधान इस तरीके से लिखा जाता है, ये इंपॉर्टेंट है, ये गलत है लिखा हुआ, ठीक है, ये क्या है, गलत लिखा हुआ है। तो आपको प्रैक्टिस करनी है केवल शुद्ध शुद्ध की, कि ये किस तरीके से लिखे जाते हैं, ये किस तरीके से लिखे जाते हैं, इनकी प्रैक्टिस करनी है आपको, ठीक है, इनकी प्रैक्टिस करनी है, ये किस तरीके से लिखा जाना है। क्लियर है। और आप नीचे देखेंगे और ठीक है, आप इन्हें देखेंगे, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अपराह्न तो आपको पता ही है। अमावस्या ये इंपॉर्टेंट है, आपके नोट्स में होना चाहिए, ठीक है। अतिशयोक्ति और ये आध्यात्मिक, ठीक है, ये भी आपके नोट्स में होना चाहिए, दोनों दोनों आपके नोट्स में होने चाहिए। और ये याद रखेंगे, अध्ययन हम इस तरीके से लिखते हैं, ना कि इस तरीके से, ये गलत है लिखा हुआ, ठीक है, इस तरीके लिखते हैं। और आजीविका, आजीविका ये इस तरीके से लिखा जाता है, ये सही है। इंपॉर्टेंट मैं आपको बता रहा हूँ केवल, ठीक है, इंपॉर्टेंट बताता हूँ मैं आपको चल रहा हूँ, और जो छोड़ रहा हूँ मैं वो समझ लेना, वो इंपॉर्टेंट नहीं है। आप चल पर मैं आपसे यही कहूँगा, आपको रिस्क नहीं लेना, सभी की प्रैक्टिस करनी है। टोटल मिलाकर 800 के आसपास हैं ये, आप आराम से कवर कर लोगे रोज के 5 से, ठीक। आजीविका इसको करना चाहो कर सकते हो, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये। अनुपस्थिति सभी जानते हैं। और ये इंपॉर्टेंट है अनुकूल, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, अनुग्रहित, ये याद रखना, ठीक है, क्योंकि बहुत बच्चे कंफ्यूज रहते हैं इसमें, इसको लगाए जाते हैं जबकि ये गलत है। अनुग्रहित इस तरीके से लिखा जाता है, ठीक है। और ये आपको याद रखना है, ये भी इंपॉर्टेंट है और इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अमावस्या तो आपको पता ही है, अभी बता चुका हूँ, अमावस्या, ठीक है, क्लियर। इतने इंपॉर्टेंट हैं, एक लाइन देख ली, अब दूसरी लाइन देखेंगे। जो जो इंपॉर्टेंट है वो आपके याद होना चाहिए, बता रहा हूं। इसमें देखेंगे ये इंपॉर्टेंट है, अनन्नास इस तरीके लिखा जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और आप देखेंगे ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक। और आप देखेंगे ये भी इंपॉर्टेंट है। ये तो आपके मतलब याद होने ही चाहिए, इनकी प्रैक्टिस तो कम से कम। आप चाहो तो सबकी कर सकते हैं, अगर आप रिस्क लेना नहीं चाहते तो, बट जो मैं आपको बता रहा हूँ वो आपके अच्छे से याद होना चाहिए और आपके नोटबुक में होना चाहिए। वैसे नोटबुक में तो आप सभी लिख लेना, सबकी प्रैक्टिस आप करेंगे बहुत आसानी से याद हो जाएंगे, ठीक है। और आप देखेंगे अनुसरण इस तरीके लिखा जाता है, ठीक है, ये गलत है लिखा हुआ। और आप देखेंगे और इधर इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। और अंतर्यामी तो आपको पता ही है, अंतर्यामी इस तरीके लिखा जाता है।
आशीर्वाद भी हर बच्चे को पता होता है किस तरीके लिखा जाता है, ये गलत है लिखा हुआ, आपको पता होना चाहिए। अतिथि आपको पता होना चाहिए इस तरीके लिखा जाता है, अतिथि, ठीक है। अनुग्रह आपको पता होना चाहिए इस तरीके लिखा जाता है। अधीन आपको पता होना चाहिए इस तरीके लिखा जाता है। ये जितने बता रहा हूँ इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। अधीन आपको पता हो इस तरीके लिखा जाता है, ठीक है, क्लियर। और देखेंगे इधर जो ये अशुद्ध वाले हैं आपको पता है ये शुद्ध वाले हैं इधर, ठीक है। अग्नि आपको पता है इस तरीके लिखा जाता है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। औदार्य, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको पता होना चाहिए। और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभ्यारण्य इस तरीके लिख देते हैं जबकि ये गलत होता है, ठीक है। किस तरीके लिखा जाता है, इस तरीके से, भय पूरा बनता है इसमें, ठीक है। भय क्या होता है, पूरा बनता है। आगे देखेंगे, अमृत तो सब बच्चों को पता है इस तरीके लिखा जाता है। अट्टालिका आपको पता होना चाहिए इस तरीके लिखा जाता है, ठीक है। और ये इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा, अलौकिक, ठीक है। जितने बता रहा हूँ सारे आपके नोटबुक में होने चाहिए। अधीक्षक होना चाहिए, ये भी आपकी नोटबुक में होना चाहिए, ठीक है। इस तरीके लिखा जाता है। अधिग्रहित होना चाहिए और ये भी होना चाहिए, ठीक है। ये दोनों होने चाहिए। क्लियर। एक बार निगाह सभी पे मारनी है, जो मैं बता रहा हूँ ये तो आपके बहुत अच्छे से याद होने चाहिए, बट निगाह आपकी सभी पर रहनी चाहिए। एक बार सभी को सरसरी निगाह से देख लेना अच्छे तरीके से, और रोज देखोगे तो आपको पता चल जाएगा, आप बहुत आसानी से एग्जाम में सही करके आएंगे, ये मुझे पूरा विश्वास है, ठीक है। अब आपको देखना है अतिक्रमण तो हर बच्चे को पता होता है, इंपॉर्टेंट है बट हर बच्चे को पता होता है ये तो। अर्थात में आपको याद रखना है तय के नीचे हलंत लगा होता है, इस तरीके से ये लिखा तो गलत है, ठीक है, क्लियर। आंसू, ये चांद बिंदी होती है, ये सब बच्चों को पता होता है, ठीक है, ये तो आपके याद होने चाहिए। अब नेक्स्ट पे चलते हैं।
ठीक, और आपके कौन सा इंपॉर्टेंट है एक बार सभी को देखना। उज्ज्वल आपको इस तरीके लिखा जाता है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इस तरीके से गलत है, पूरा जय नहीं आता, ठीक है। और ये इंपॉर्टेंट है, ये भी आपके बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। और उन्नयन ये भी आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है। जिनको नहीं बता रहा हूँ वो भी आप एक बार आपसे बार बार कहता हूँ, रिस्क नहीं लेना होता, ठीक है। आप जो मैं बता रहा हूँ वो तो आपके बिल्कुल अच्छे से प्रैक्टिस होनी चाहिए, बट एक निगाह सभी पे मार लेना, ये ना बिल्कुल देख के ही ना जाओ। जब आप सबको देखे होते हैं तो आपको वहां जाके पता चल जाता है कौन सा शुद्ध है कौन सा अशुद्ध है। आगे देखेंगे, उन्नति आपको पता होनी चाहिए, इस तरीके लिखा जाता है। उत्सव भी आपको सब बच्चे जानते हैं। उपयुक्त इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है। श्रृंखला इस तरीके लिखा गया, ये गलत है लिखा हुआ, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। उर्मी, ठीक, क्लियर है ना। ऋषि इस तरीके लिखा जाता है, ये गलत है, ये इम्पोर्टेंट है, ये इस तरीके से लिखा जाता। ऐतिहासिक इस तरीके लिखा जाता है, इम्पोर्टेंट है, इस तरीके से गलत है। ऐतिहासिक भी इस तरीके लिखा जाता है, ये गलत है, ठीक है। एकत्र होता है, ये नहीं होता, ठीक है। तो ये इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट आपको बता रहा हूँ, बट ये पूरी पीडीएफ मैं टेलीग्राम पर डाल दूंगा, आपको परेशान नहीं होना, आप अच्छे से नोट्स अपने तैयार कर सकते हैं। एकता इस तरीके लिखा जाता है, इंपॉर्टेंट है। ऐच्छिक इंपॉर्टेंट है, इस तरीके लिखा जाता है। इस तरीके ये भी इंपॉर्टेंट है। औद्योगिक ये गलत है। औषधि इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये तीनों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इस तरीके से शुद्ध वर्तनी है, ये जो है इधर वाली गलत है, ठीक है। किस तरीके लिखा जाता है कवयित्री, इस तरीके लिखा जाता है। क्लियर, क्लियर है नहीं आपको? उसे बिल्कुल क्लियर है, ठीक है।
कुमुदनी इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कुमुदनी और कालिदास, कुमुदनी और कालिदास वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं। आप देखेंगे ये अभी एग्जाम हुआ था एक 21 तारीख को, 21 अगस्त को, ठीक है, किसका, फॉरेस्ट गार्ड का, तो उसमें ये पूछी गई थी वर्तनी, तो ज़्यादातर बच्चे गलत करके आए थे जिसने प्रैक्टिस नहीं की थी, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कृपया तो सभी बच्चों को पता है इस तरीके से लिखा जाता है, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है, पता होना चाहिए। कैलाश इस तरीके लिखा जाता है, ये आपको इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको पता होना चाहिए। क्लियर। और किंवदंती ये भी इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छे से पता होना चाहिए, इस तरीके लिखा जाता है, ठीक है। ये कनिष्ठ होता है, ये भी इंपॉर्टेंट है, कनिष्ठ होता है, ठ होता है, ट नहीं होता। और ये कालिंदी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कोटि हमको पता होना चाहिए, इस तरीके लिखा जाता है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, याद होने चाहिए। और एक बार फिर कह रहा हूं, जिन पर मैं नहीं बता रहा हूं उनकी भी आपको प्रैक्टिस होनी चाहिए, ये तो आपको पढ़नी है जो मैं इंपॉर्टेंट बता रहा हूं। आगे देखेंगे, अब देखेंगे इसको, अब इधर कौन सा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब ये इस तरीके से पता होना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है, पता होना चाहिए। गंवार किस तरीके लिखा जाता है, चांद बिंदी है इसके ऊपर, ये गलत लिखा हुआ है। ग्रहणी आपको पता होना चाहिए, इस तरीके लिखा जाता है, ये गलत है। क्लियर है, प्रैक्टिस बहुत अच्छे से होनी चाहिए, जितने बता रहा हूँ एक एक की। नेक्स्ट देखेंगे, ये ग्रहण भी आपको पता होना चाहिए, इस तरीके लिखा जाता है, ये गलत है लिखा हुआ। गीतांजलि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इस तरीके लिखा जाता है, ठीक है, ये लिखा हुआ गलत है। क्लियर। और आप देखेंगे ये इंपॉर्टेंट है दोनों, ठीक है, ये दोनों इंपॉर्टेंट हैं, आपकी बुक आपके नोट्स में होने चाहिए। क्लियर।
इंपॉर्टेंट है, दोनों इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा दोनों ही इंपॉर्टेंट हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इस तरीके लिखा जाता है। ये इधर जो है मैं सही सही वाले बता रहा हूँ, ये शुद्ध लिखे हुए हैं, ठीक है। आप ऊपर भी देख चुके हैं, इधर वाले ये जो है अशुद्ध हैं, ये शुद्ध हैं, ठीक है। चरण इस तरीके लिखा जाता है और चिन्ह इस तरीके लिखा जाता है। प्रैक्टिस होनी चाहिए, इंपॉर्टेंट है दोनों, और ये भी इंपॉर्टेंट है, तीनों ही इंपॉर्टेंट हैं। क्लियर? तीनों बहुत अच्छे से प्रैक्टिस होनी चाहिए। आगे देखेंगे, इंपॉर्टेंट है पहले ये ऊपर गई सबसे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्षमा इस तरीके लिखा जाता है, इंपॉर्टेंट है। इस तरीके लिखा जाता है ज्येष्ठ, ये इंपॉर्टेंट है, ये गलत है इधर वाला। ज्योत्सना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। जमाता इससे लिखा जाता है, इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे देखेंगे, त्योहार इंपॉर्टेंट है, डबल मात्रा नहीं लगती है, इंपॉर्टेंट है। तदुपरांत ये गलत है। तात्कालिक इंपॉर्टेंट है, तहसीलदारी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ये तत्व पता होना चाहिए, ये गलत लिखा हुआ, ये इस तरीके से ये गलत है, जबकि ये दो आदित्य बनते हैं, ठीक है। यहाँ आप देखेंगे यहाँ पे बीच में तो ये सही है, ये लिखा हुआ। तिरस्कार इंपॉर्टेंट है, दरोगा ऐसे लिखा जाता है, ये दरोगा गलत लिखा हुआ, ठीक है, प्रैक्टिस होनी चाहिए बहुत अच्छे से। ये द्वंद्व आपको पता होना चाहिए किस तरीके लिखा जाता है। दवाइयाँ आपको पता होना चाहिए इस तरीके लिखा जाता है, सही है ये, ये गलत है, ये इम्पोर्टेंट है दोनों, ठीक है। और दीपिका इम्पोर्टेंट है। क्लियर। आगे देखेंगे, आगे देखेंगे तो इधर इतना इम्पोर्टेंट नहीं। देहिक, देहिक आपको पता होना चाहिए, इस तरीके लिखा जाता है, डबल मात्रा होती है दे के ऊपर। ये दृश्यमान आपको पता होना चाहिए, नए पे हलंत होता है, ये इम्पोर्टेंट है, ठीक है। और दायां पता होना चाहिए, इस तरीके लिखा जाता है, यह के ऊपर चांद बिंदी होती है, ना कि द के ऊपर, ठीक है। दयालु इम्पोर्टेंट है, इस तरीके लिखा जाता है दयालु, ना कि इस तरीके से। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, दीपावली या दिवाली इस तरीके लिखा जाता है, ये गलत लिखा हुआ दिवाली, ठीक है। दुष्कर आपको पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है। दुगुना इस तरीके लिखा जाता है, इंपॉर्टेंट है, ये दोगुना लिखा हुआ गलत है। दोपहर होता है, दोपहर नहीं होता, ठीक है, दोपहर होता है, दोपहर नहीं होता। दिनांक इस तरीके लिखा जाता है, आपको पता होना चाहिए, गलत लिखा हुआ दिनांक। क्लियर। दधीची इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी, इस तरीके लिखा जाता है, ये लिखा हुआ गलत है। देवऋषि आपको पता होना चाहिए, इस तरीके लिखा जाता है, ये गलत है। आगे देखेंगे, इंपॉर्टेंट है, गलत है लिखा हुआ ये।
निरपेक्ष और न्योछावर दोनों इंपॉर्टेंट है, ठीक है, निरपेक्ष और न्योछावर दोनों इंपॉर्टेंट है। निरोग इंपॉर्टेंट है, इस तरीके लिखे आएगा, ठीक है, क्लियर। सबकी एक बार मैं फिर आपसे कहता हूँ बार बार, एक बार सबको सरसरी निगाह से देख जरूर लेना है। जितने मैं बता रहा हूँ ये तो आपके बहुत अच्छे से तैयार होने ही चाहिए। क्लियर है। एक सिंगल क्वेश्चन में आप किसी भी एग्जाम में जाना, अगर वर्तनी से क्वेश्चन पूछा जाएगा तो इन जितने भी हैं ना ये आठ सौ, साढ़े सात सौ, आठ सौ के आसपास, एक क्वेश्चन में इनसे बाहर आपको नहीं मिलेगा अगर आपने सभी की अच्छे से प्रैक्टिस की है। तो हमें हर चैप्टर इस तरीके से पढ़ना है कि हमारा किसी भी एग्जाम में फुल में से फुल मार्क्स आए हिंदी में, ठीक है। एक हिंदी ऐसा सब्जेक्ट है जिसका मैथ्स वीक होता है तो हम फुल में से फुल मार्क्स इसमें ला सकते हैं बहुत आसानी से। क्लियर। अब इसको देखेंगे आप, निस्वार्थ इस तरीके लिखा जाता सही है, क्योंकि इधर शुद्ध है आपको पता है, ये इधर वाले क्या हैं, अशुद्ध हैं। निर्दोष इस तरीके सही है लिखा हुआ। निरपराध इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। ये सारे इधर के तो यहाँ तक इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये ये क्या है, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छे से आपको इनकी तैयारी होनी चाहिए। क्लियर है। आगे देखेंगे पूंजीपति, ये ssc gd में पूछा हुआ क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, इस तरीके लिखा जाएगा। पुरस्कार हो चुका आपका पहले ही, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्लियर। किसी बच्चे को कोई दिक्कत तो नहीं है, अगर कोई भी आपकी क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आगे देखेंगे ठीक है, ये पूरी पीडीएफ में डाल दूंगा, उसमें आपसे बता दें Telegram Join कर लेंगे। तो आप देखेंगे परिषद ये इस तरीके लिखा जाएगा, इस तरीके से शुद्ध है आपका, ये दे के नीचे हलंत है। ठीक है, क्लियर, इंपॉर्टेंट है पुनरुक्ति, और ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, और ये भी इंपॉर्टेंट है पारिवारिक। ठीक है, पारिवारिक इस तरीके लिखा जाएगा, अगर किसी को कम दिखाई दे रहा हो तो। ठीक है, इस तरीके लिखा जाएगा। पूजनीय इस तरीके लिखा जाएगा, पूरा जय बनता है। ठीक है, इस तरीके लिखा जाएगा। इस तरीके से आपको प्रैक्टिस करनी है बहुत अच्छे से लिख लिख कर। आगे देखेंगे, ये पोरोस इंपॉर्टेंट है, ये प्रदर्शनी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इस तरीके लिखी जाती है। पौराणिक इंपॉर्टेंट है, प्रज्वलित इंपॉर्टेंट है। पत्नी आपको पता होना चाहिए, इस तरीके लिखा जाता है, पे आदत है नहीं, इस तरीके से। पुरातत्व इंपॉर्टेंट है। ठीक है, क्लियर है नहीं? यहाँ पर आप देखेंगे ये अशुद्ध क्यों है? ये अशुद्ध इसलिए है क्योंकि इस तरीके लिखा है पूरा बस। ठीक है, और ये शुद्ध क्यों है? क्योंकि इस तरीके लिखा जाएगा, एक तय में कोई एक तय और निकलेगा। ठीक है, जब ये बे बनेगा किस तरीके लिखा जाएगा, इस तरीके से शुद्ध क्यों है ये पे, ये पूरा तय बन गया। ठीक है, दो आधे तय बनेंगे, एक बे बनेगा इसमें, ये शुद्ध है। ठीक है, ये क्या है? ये शुद्ध इसलिए है, तो आपको याद रखना है। आगे देखेंगे, परीक्षण इंपॉर्टेंट है, पोशाक इंपॉर्टेंट है, पीताम्बर इंपॉर्टेंट है। पीताम्बर इस तरीके लिखा जाता है। ठीक है, और आप देखेंगे इंपॉर्टेंट है, और कोई इतना इम्पोर्टेंट इधर है नहीं, ठीक है। इधर देखेंगे अब इम्पोर्टेंट है दोनों, पुष्पांजलि इम्पोर्टेंट है, पांचवा और प्रेमचंद दोनों इम्पोर्टेंट हैं, ठीक। पूज्य इम्पोर्टेंट है, प्रतिकूल इम्पोर्टेंट है, इम्पोर्टेंट है, और ये पूर्ति इम्पोर्टेंट है, इस तरीके लिखा जाएगा, ठीक है। और आपका ये प्रकट इम्पोर्टेंट है, परमात्मा इम्पोर्टेंट है, इम्पोर्टेंट है, और आप देखेंगे इम्पोर्टेंट है, ठीक है। फिटकरी इम्पोर्टेंट है, इम्पोर्टेंट है दोनों, ठीक है। वनस्पति बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ये पता होना चाहिए किस तरीके लिखा जाएगा, ठीक है, क्लियर। आगे देखेंगे, बहु इम्पोर्टेंट है, इस तरीके लिखा जाएगा, इस तरीके लिखा जाएगा, ये गलत है। ब्रिटिश इम्पोर्टेंट है, बादाम इम्पोर्टेंट है, बारात इंपॉर्टेंट है, वाल्मीकि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वाल्मीकि बहुत पूछा था किस तरीके से लिखा जाएगा, ठीक है। तो वाल्मीकि की बहुत अच्छे से प्रैक्टिस होनी चाहिए, वाल्मीकि इस तरीके लिखा जाएगा। बेईमान इंपॉर्टेंट है और बृहस्पति, ठीक है, दोनों इंपॉर्टेंट हैं, ठीक। आगे देखेंगे, बांझ इंपॉर्टेंट है, इस तरीके लिखा जाएगा। बर्बरता इंपॉर्टेंट है, बांस इंपॉर्टेंट है। बहुब्री समास में तो पढ़ा होगा ना बाहुबरी, ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है। भागीरथी ये नदी पढ़ी होगी आपने, बांध पढ़ा होगा, ठीक है। भागीरथी पढ़ा है या नहीं? इंपॉर्टेंट है, नदी बांधों में पढ़ा होगा, ये इंपॉर्टेंट है। क्लियर? अगर किसी बच्चे को कोई भी दिक्कत है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। क्लियर? क्लियर है या नहीं? किसी बच्चे को कोई दिक्कत तो नहीं है? आगे देखेंगे, यहाँ देखेंगे भौगोलिक इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है। भगिनी इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। मैथिली शरण, मंत्रिमंडल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये चारों इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट हैं सारे, बहुत अच्छे से इनको पढ़ना है। इंपॉर्टेंट है मातृभूमि, ये भी इंपॉर्टेंट है। मेंढक भी इंपॉर्टेंट है, ये भी ध्यान रखना है, इस तरीके लिखा आएगा। महत्व, ये गलत है लिखा हुआ, वही वाली गलती। यहाँ पर आप देखेंगे इस तरीके से लिखा हुआ, बट ये गलत है। सही कौन सा वाला है? दो तय बनेंगे, एक आधा, दोनों सॉरी आधे तय बनेंगे मैं, ठीक है। इस तरीके से जो लिखा है सही है, अगर आपको कम दिखाई दे रहा हो तो, ठीक है। ये गलत है, केवल इसमें एक आधा तय बना है, जबकि कितने दो आधे तय बनने हैं, उनके साथ बै जुड़ना है। क्लियर? तो ये सही है। मस्तिष्क इंपॉर्टेंट है, मातृभाषा इंपॉर्टेंट है, इस तरीके लिखा आएगा। मिथिलेश कुमारी इंपॉर्टेंट है। इधर देखेंगे very very important, very very important है ये।
इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है मुनि, मनीषी इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है। आगे देखेंगे, इंपॉर्टेंट है युधिष्ठिर, इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा। योगी राज इंपॉर्टेंट है, अब तो वैसे ही इंपॉर्टेंट है, दोनों इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। आगे देखेंगे, रुचि इंपॉर्टेंट है, इस तरीके लिखा जाएगा। राजनीतिक इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। रासायनिक इस तरीके लिखा जाएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ऋतु, ये चारों इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा, ठीक है, ये चारों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऋतु किस तरीके, रचयिता किस तरीके, ऋषि, रामायण किस तरीके से लिखा जाएगा। आगे देखेंगे, ऋषि आपको पता है इस तरीके लिखा जाएगा, इंपॉर्टेंट है। आगे देखेंगे, लौकिक इंपॉर्टेंट है, लिपि इंपॉर्टेंट है, दोनों ही इंपॉर्टेंट है। वधु इंपॉर्टेंट है, इस तरीके लिखा जाएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये बहुत गलती करते हैं बच्चे इसमें, इंपॉर्टेंट है। आगे देखेंगे, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, दूसरा भी है, ये तीनों ऊपर के इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है, ये तीनों इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा। वाल्मीकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बता चुका हूँ आपको, इंपॉर्टेंट है।
इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है। आपसे एक बार फिर कह रहा हूँ, ठीक है, आपको सरसरी निगाह से देखने सभी हैं, बट जो इम्पोर्टेंट बता रहा हूँ मैं वो तो बहुत अच्छे से आपको प्रैक्टिस उनकी होनी ही चाहिए, ये मैं आपसे बार बार कह रहा हूँ। आगे देखेंगे, ठीक है, आगे यहाँ से देखेंगे तो इधर कौन सा इम्पोर्टेंट, शताब्दी इम्पोर्टेंट है, इस तरीके लिखे आएगा, और इतना इम्पोर्टेंट कुछ है नहीं, ठीक है, और सबको एक सरसरी निगाह से आपको देख लेना है। आगे देखेंगे, सर्वत सब लिखना जानते हैं कैसे लिखा जाएगा, इम्पोर्टेंट है शुद्धिकरण, और ये शारीरिक और शूर्पणखा, ठीक है, इम्पोर्टेंट है, ठीक है, इस तरीके लिखा जाएगा, इम्पोर्टेंट है ये तीनों। क्लियर। शाश्वत आपको पता होना चाहिए, इस तरीके लिखा जाएगा, इम्पोर्टेंट है। आगे देखेंगे, इम्पोर्टेंट है तीनों, चारों इम्पोर्टेंट है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। यहाँ देखेंगे और स्थायी इस तरीके लिखा था, इम्पोर्टेंट है। संकीर्तन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इम्पोर्टेंट है ये भी, ये भी इम्पोर्टेंट है। और सामाजिक पता होना चाहिए, इस तरीके लिखा जाता है, ठीक है, और ये भी इम्पोर्टेंट है, क्लियर। और साधु आपको पता होना चाहिए किस तरीके लिखा जाता है, इस तरीके से लिखा जाता है। आगे देखेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोनों, ठीक है, इम्पोर्टेंट है, आपको पता है इधर वाले शुद्ध हैं और ये अशुद्ध हैं, ठीक है, तो इसलिए सब मैं आपको बता चुका हूँ शुरू में ही। इम्पोर्टेंट है, इम्पोर्टेंट है, इम्पोर्टेंट है, इम्पोर्टेंट है, इम्पोर्टेंट, इम्पोर्टेंट, और ये इम्पोर्टेंट, ठीक। और आप देखेंगे इधर इम्पोर्टेंट है, इम्पोर्टेंट है, इम्पोर्टेंट है, ये आपको आना चाहिए। और आप देखेंगे समिति इम्पोर्टेंट है, ये तो इम्पोर्टेंट है, ऊपर बता चुका हूँ, इम्पोर्टेंट है, इम्पोर्टेंट है, ठीक है, क्लियर। किसी बच्चों को कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आगे चलेंगे और लास्ट हम कर देंगे, ठीक है, ये लास्ट हमारा है। आपको इसमें पता होना चाहिए सरिता इस तरीके लिखा जाता है, इंपॉर्टेंट है। संशोधन आपको पता होना चाहिए इस तरीके लिखा जाता है। संस्करण आपको पता होना चाहिए इस तरीके लिखा जाता है, ठीक है। साप्ताहिक आपको पता होना चाहिए इस तरीके लिखा जाता है। समाधि आपको पता होना चाहिए इस तरीके लिखा जाता है। इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट, ये भी आपको पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट। हींग भी इंपॉर्टेंट है, बहुत गलती करते हैं बच्चे, बहुत घुमा देता है वो छोटी छोटी चीज़ों में। इंपॉर्टेंट है। हिंदुस्तान इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इधर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं आपसे बता चुका हूँ कितने लगभग हमने करे होंगे, लगभग आप खुद लगा सकते हैं कितने मैं इंपॉर्टेंट बता चुका हूँ। वो तो आपके बहुत अच्छे से तैयार होने चाहिए, और जितने भी मैंने बताए हैं, जितने भी छोड़ दिए हैं मैंने, उनको भी मैंने आपसे बता चुका हूँ। एक निगाह जरूर मार लेनी है सभी पर, जब एग्जाम देने आएंगे तो सभी आपके दिमाग में फीड होने चाहिए, सभी की आपको बहुत अच्छे से प्रैक्टिस होनी चाहिए, जो हम एग्जाम में हमारा एक सिंगल क्वेश्चन भी गलत ना हो, ठीक है। तो ये हमारा वर्तनी का चैप्टर बहुत अच्छे से कंप्लीट हो चुका है। इसमें कोई ट्रिक नहीं होती, इसमें कुछ मुझे बताना नहीं था ट्रिक से, बस आपको प्रैक्टिस करनी होती है। जितनी ज़्यादा जो बच्चा प्रैक्टिस करता है उसके उतने ज़्यादा क्वेश्चन इसके सही होते हैं, ठीक है। तो हम इतने सारे कर चुके हैं, लगभग 800 के आसपास ये हैं। मैं नहीं मानता आपका कोई भी एग्जाम हो जिससे एक सिंगल क्वेश्चन भी बाहर चला जाए। तो जिस बच्चे को पीडीएफ चाहिए इसकी, तो मैं टेलीग्राम पर डाल दूंगा, टेलीग्राम आपको ज्वाइन कर लेना है। तो अब नेक्स्ट चैप्टर जो हम शुरू करेंगे वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। अभी मैं थोड़ा बिजी चल रहा था, मैं आपसे कह चुका हूँ रीजनिंग हिंदी और मैथ्स, इन तीनों की मैंने आपकी गारंटी ली है। पूरी कोशिश करूंगा कि एक सिंगल भी क्वेश्चन आपका इनसे ना गलत हो, ठीक है, एक सिंगल क्वेश्चन भी आपका इनसे ना गलत हो। बस आप लोगों से इतनी सी रिक्वेस्ट करूंगा, आप लोगों को सपोर्ट करना है बस, ठीक है। आप लोगों को साथ देना, जब आप लोग साथ देंगे वही मैं आपको उतने अच्छे तरीके से कर पाऊंगा, ठीक है। क्योंकि आपको पता ही मैं वीडियो केवल रिकॉर्ड कर पाता हूँ, मेरे पास इतना कुछ ज़्यादा है नहीं जो मैं आपको डिजिटल बोर्ड पर पढ़ा सकूँ, इसलिए आप लोगों को बहुत अच्छे साथ देना, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना। अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तभी वीडियो को लाइक करना, अगर अच्छा नहीं लगता तो आप डिसलाइक करके जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और चैनल आपको सब्सक्राइब करके रख लेना है। अभी मेरी रेगुलर वीडियो नहीं आ बनी तो बच्चे परेशान रहते हैं कि सर आप रेगुलर वीडियो क्यों नहीं डालते हो, तो अभी मेरे साथ कुछ मजबूरी चल रही है, फिर भी मैं आपको टाइम टाइम पर वीडियो देता रहता हूँ। जैसे ही हम देखेंगे वैकेंसी आ चुकी है, फार्म आ चुके हैं, तो विश्वास रखिए चाहे मुझे एक पाँच पाँच घंटे की क्लास लेनी पड़ जाए, मैं आपके लिए हमेशा खड़ा रहूँगा, ठीक है। जब मैंने आपसे वादा किया है तो इस वादे से पीछे नहीं हटूंगा, बस आप लोगों को मेरा सपोर्ट बनाए रखना है, ठीक है। तो अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और आप ये भी बता दीजिए कौन सा चैप्टर शुरू करना है। अभी तो दो से तीन दिन मैं थोड़ा ज़्यादा बिजी रहूँगा तो वीडियो नहीं दे पाऊँगा आपको, बट कोशिश करूँगा कुछ दिन बाद आपको इतना तो मैं करे जाऊँगा कि आपका सिलेबस धीरे धीरे कंप्लीट कर सकूँ, ठीक है। मैथ में हम इतने कर चुके हैं जो चार से पाँच बच्चा क्वेश्चन कर सकता है, और हिंदी में भी धीरे धीरे हम आगे बढ़ रहे हैं, और रीजनिंग तो लगभग कंप्लीट कर ही चुके हैं, ठीक है। तो बस इतना ही कहना चाहूँगा, अच्छे से पढ़ते रहिए, टेंशन बिल्कुल मत लीजिए। तीन सब्जेक्ट की मेरी गारंटी है, आप कहीं से मत पढ़िए, अगर आप चाहते हो जहाँ से आपका मन करे पढ़ सकते हो, बट मैं आपसे कहता हूँ जो बच्चा कहीं से नहीं पढ़ता केवल मेरे ऊपर डिपेंड है, तो तीन की गारंटी मैं लेके चल रहा हूँ। अगर आप लोगों ने अच्छा सपोर्ट किया तो मैं जी के भी आपको इतनी अच्छे से करा दूंगा कि आपने सोची भी नहीं होगी, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।